हेलो डियर स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने maths का एक क्वेश्चन लेकर आई। क्वेश्चन क्या बोला, फाइंड एक्स, और यहाँ पे दिया है लॉग बेस टू का पावर एक्स ऑफ थ्री का power twenty equal to log two का power x plus one of three का पावर ट्वेंटी ट्वेंटी। तो हमें यहाँ पर एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, चलिए मैं इस क्वेश्चन को आपको आगे सॉल्व करके दिखाती हूँ। देख सकते हैं ये हमारा इक्वेशन दिया हुआ है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन देख के भी कितना डरावना लग रहा है कि ये क्वेश्चन आखिर सॉल्व कैसे होगा, क्योंकि आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ बेस टू का पावर एक्स है, यहाँ पर बेस टू का पावर एक्स प्लस वन है। तो ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। तो देखने में ये जो है टफ लग, लग रहा है, लेकिन ये क्वेश्चन बहुत ही बहुत ही सिंपल है। तो देखिए इस क्वेश्चन को बढ़ाने से पहले पहले हम यहाँ पर कुछ फॉर्मूले बेसिक लॉग के यहाँ पर लिख लेते हैं जो यहाँ पर यूज होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है तीन चार फॉर्मूले जो है यहाँ पर यूज होंगे। पहला जो फॉर्मूला यूज होगा वो ये होगा कि अगर लॉग बेस बी ऑफ ए है तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं log a upon log b, ठीक है। ये ऐसे भी ऐसे भी हम लिख सकते हैं। मैं इसको क्या करती हूँ, थोड़ा नीचे साइड लिख नीचे साइड लिख के दिखाती हूँ, ठीक है। क्या मैंने कहा, पहला जो <clears throat> फॉर्मूला यूज होगा वो ये हो ये ये, ये यूज होगा कि लॉग बेस बी ऑफ अगर ए है, आप यहाँ देख सकते हैं बी बी यहाँ पर क्या बेस है और ये ए है, ठीक है ना, और आर्ग्यूमेंट है। तो इसको हम, इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका होता है log a upon log b, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर इस तरीके से क्वेश्चन दिया है log base x of two, ये दिया हुआ है, ये वाला फॉर्मूला देखिए यहाँ पर कैसे लगेगा। देखिए यहाँ पर बेस बी है, यहाँ पर बेस एक्स है, यहाँ पर ए है तो यहाँ टू है, तो बस ये फॉर्मूला लगा दीजिए तो ये हो जाएगा लॉग, और यहाँ पर ए है, यहाँ पर क्या है, ए हमारा टू है, तो log two upon log x, ठीक है। ये आपको एग्जांपल भी बता दिया। अब सेकंड देखिए क्या फॉर्मूला यूज होगा। अगर आपका दिया है लॉग ए इंटू बी, ठीक है ना, ये दिया हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं ए और बी आपस में इंटू में है, तो इसका फॉर्मूला होता है log a plus log b. For example अगर दिया लॉग एक्स इंटू टू, कुछ भी लिख दीजिए, या फिर टू इंटू थ्री या थ्री इंटू टू भी कर दीजिए, तो ये सिंपली क्या हो जाएगा, इन दोनों एक्स और टू को लॉग लगा के ऐड कर दीजिए, तो log x plus log two, एक ये फॉर्मूला यूज होगा। तीसरा यहाँ पर क्या यूज होगा, अगर दिया है लॉग ए का पावर एक्स, ठीक है। अब यहाँ पर आप यहाँ बेस कुछ भी लगा दीजिए, मान लीजिए मैं यहाँ बेस लगा देती हूँ बी, ये बेस बी है, बेस अगर ना भी दिया हो तो भी बेस बेस लगाना हो तो लगा सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, इसका फॉर्मूला क्या होगा, जस्ट ये पावर एक्स है ना इधर आ जाएगा बस, बाकी सब ये ऐसे ही लिखेंगे, तो ये हो जाएगा एक्स, उसके बाद ये क्या है log base b of a. For example एक एग्जाम्पल देके समझा दूं, अगर दिया है लॉग, लॉग यहाँ पे दिया है बेस टू और यहाँ पे दिया है आपका थ्री का पावर एक्स, इस तरीके से दिया है, ठीक है ना। बिल्कुल देखिए इसी में सेट है, जैसे ये बिल्कुल उसी फॉर्मेट में ये है, तो कुछ नहीं करना, बस ये पावर इधर आ जाएगा, x, अब बाकी ये क्या है, ये ऐसे लिखेंगे log base two of three. तो ये तीन फॉर्मूले जो है यहाँ पर यूज होंगे। तो बस इन तीनों फॉर्मूलों के हेल्प से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो मैं आपको तीनों फॉर्मूले बता दिए, वो तीनों फॉर्मूले यहाँ पर यूज होंगे। तो चलिए अब क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। तब देखिए यहाँ पर ये जो आपका एल एच एस साइड दिया है ना, इसको अलग से समझ लीजिए। क्या दिया है आपका, लॉग बेस दिया है आपका टू का पावर एक्स और यहाँ दिया है थ्री का पावर ट्वेंटी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो फॉर्मूला यूज होगा ये वाला यूज होगा, log base b of a है, तो ये क्या होता है log a upon log b, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आप इसको क्या मान लीजिए, समझाने के लिए मैं बताती हूँ, इसको आप बी मान लीजिए और थ्री के पावर ट्वेंटी को आप ए मान लीजिए। तो बिल्कुल इसमें सेट है कि नहीं, तो फॉर्मूला क्या है लॉग ए, तो लॉग ए हमारा क्या है थ्री का पावर ट्वेंटी, ये लिख दिया अपॉन, और यहाँ पे बी हमारा क्या है लॉग, ये देखिए बी है, बी हमारा क्या है टू का पावर एक्स, ये हो गया, ठीक है, इक्वल टू। अब यहाँ पे देखिए अब इसको और थोड़ा सॉल्व करना है। अब यहाँ पर देखिए इसमें और इसमें कौन सा फॉर्मूला यूज होगा कि अगर लॉग ए का पावर एक्स है तो बस ये भी फॉर्मूला मैंने पीछे बताया, बेस यहाँ कुछ भी लगा सकते हैं, तो बस ये एक्स यहाँ पर आ जाएगा, बाकी ये यहीं पे रहेगा एक्स लॉग ए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये थ्री जो है और ये पावर ट्वेंटी है, तो बस ये पावर ट्वेंटी जो है ना आपका, ये बस ये इधर सामने आ जाएगा इधर, तो ये ट्वेंटी और फिर बच क्या रहा लॉग थ्री, तो लॉग थ्री यहाँ पे लिख लीजिए अपॉन डिनोमिनेटर में देखिए क्या करेंगे, ये जो पावर एक्स है बस इधर आ जाएगा, ये हो जाएगा एक्स और क्या बच रहा है लॉग टू, ये बच रहा है, यहाँ लिख दिया। तो ये हमारा एल एच एस हो गया, ये हमारा एल एच एस साइड हो गया। अब आर एच एस को भी थोड़ा अलग से सॉल्व कर ले, ठीक है। आर एच एस हमारा यहाँ पर क्या है, आर एच एस है हमारा लॉग बेस है टू का पावर एक्स प्लस वन और यहाँ पर क्या दिया है थ्री का पावर ट्वेंटी ट्वेंटी। तो इसको भी देखिएगा समझेंगे, <clears throat> इसको आप मान लीजिए ए, इसको सॉरी बी मानिए, जैसे ये फॉर्मूला है ना ये लगा रहे हैं, ये वाला फॉर्मूला ये, और इसको आप ए मान लीजिए, ठीक है। तो देखिए ये क्या हो जाएगा लॉग ए, तो लॉग ए हमारा क्या है थ्री का power twenty twenty upon log b हमारा क्या है, देखिए लॉग बी दिया है ना, बी हमारा टू का पावर एक्स प्लस वन। अभी ये और सॉल्व होगा, पेज थोड़ा सा ऊपर करते हैं, यहाँ पर इसको पेज थोड़ा ऊपर करते हैं, <clears throat> ठीक है। तो अब देखिए अगेन यहाँ पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में फिर से वही सब फॉर्मूला सॉल्व होगा, कौन सा, यही लॉग ए का पावर एक्स वाला, बस ये एक्स इधर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा एक्स लॉग ए। तो यहाँ पर देखिए पावर बस है ना, पावर इधर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा twenty twenty log three upon, और ये देखिए टू का पावर एक्स प्लस वन है ना, ये पूरा एक्स प्लस वन पावर इसको इधर लेकर आ जाइए, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस वन ब्रैकेट ऐसा लगा दीजिए, और क्या बच रहा है लॉग टू। ये आपको समझ में आया, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर एल एच एस और ये हमारा क्या है आर एच एस है, ये हमारा है आर एच एस, तो एल एच एस हमारा क्या है यहाँ पर, इसको सिंप्लीफाई किया, जो क्वेश्चन था मेन हमारा, देखिए क्वेश्चन क्या था हमारा, ये था ना, यही क्वेश्चन है ना, ये जो है ये क्वेश्चन है हमारा। तो इसको हमने सिंप्लीफाई किया तो क्या आया, ये आया। फिर इसको हमने अलग से सॉल्व किया तो क्या है, आप देख सकते हैं आ चुके हैं। तो अब इन दोनों को साथ में लिखना है बराबर इक्वल करके, क्योंकि बीच में इक्वल टू का साइन है। तो एल एच एस को हमने सिंप्लीफाई किया तो ये आया है, क्या लिखेंगे, ट्वेंटी लॉग थ्री अपॉन ये क्या है एक्स है, लॉग टू इक्वल टू, और आर एच एस हमारा क्या है ट्वेंटी ट्वेंटी लॉग थ्री अपॉन, और ये क्या है x plus one log two. ये आपको समझ में आया, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसी क्वेश्चन में देख सकते हैं दोनों साइड यहाँ पे क्या है, ये देखिए, ये पहले तो ये समझ लीजिए ट्वेंटी और लॉग थ्री इनके बीच में इंटू का साइन है, ये ट्वेंटी ट्वेंटी लॉग थ्री इनके बीच में भी इंटू का साइन है, ठीक है। अब ये डिनोमिनेटर में देख लीजिए एक्स है, ये लॉग टू है, इनके बीच भी इंटू का साइन है, और ये है एक्स प्लस वन और ये है लॉग टू, इनके बीच में भी क्या है इंटू का साइन है। तो देखिए क्या क्या चीज़ कटेगा, ये लॉग थ्री और लॉग थ्री कैंसिल, अच्छा ये ट्वेंटी है, ये ट्वेंटी ट्वेंटी, तो देखिए ट्वेंटी से ये डिवाइड हो जाएगा, ट्वेंटी वन जो ट्वेंटी, और इसको डिवाइड करेंगे तो आएगा वन जीरो वन, ठीक है। अब ये डिनोमिनेटर में देखिए ये लॉग टू है, ये लॉग टू कैंसिल, तो बच क्या रहा है, ऊपर बच रहा है वन अपॉन, यहाँ बच रहा है एक्स इक्वल टू, यहाँ क्या बच रहा है न्यूमरेटर में वन हंड्रेड वन अपॉन, और डिनोमिनेटर में बच रहा है एक्स प्लस वन। तो अब तो ये सिंपल हो गया, बस सॉल्व कर लीजिए। अब इसको कीजिए क्रॉस मल्टीप्लाई, तो एक्स प्लस वन वन से इंटू होगा तो एक्स प्लस वन होगा, और हंड्रेड वन एक्स से इंटू होगा तो ये क्या होगा हंड्रेड वन एक्स, ठीक है। ये हमें एक्स की वैल्यू चाहिए, ठीक है। तो देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये हंड्रेड वन एक्स जो है, ये जो एक्स है इसको इधर शिफ्ट कर देंगे और ये वन यहीं पे रहेगा। तो ये क्या है वन हंड्रेड वन एक्स, ये एक्स इधर जाएगा तो माइनस एक्स होगा, ठीक है। तो one equal to hundred x में से हंड्रेड वन एक्स में से एक एक्स माइनस कर दीजिए तो क्या बचेगा, हंड्रेड एक्स बचेगा, यही तो बचेगा ना। तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ पर मैं थोड़ा पेज ऊपर करूँ, एक्स की वैल्यू हमारे पास आएगी <clears throat> एक्स इक्वल टू, ये हंड्रेड क्या इंटू में है, इस हंड्रेड को इधर शिफ्ट कर दीजिए तो ये वन अपॉन ये इसके डिवाइड में आ जाएगा। तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू वन अपॉन हंड्रेड आई है, यही इसका यहाँ पर आंसर है। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा।